हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्ज़ाम एकेडमी पर, जहां पर आप सभी को एग्ज़ाम एकेडमी के माध्यम से भारत के डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से आए हुए PhD नोटिफिकेशन के ऊपर इंफॉर्मेशन मिलता रहता है। तो गाइस, आज हम डिस्कस करने वाले हैं पंजाबी यूनिवर्सिटी, जो कि पटियाला पंजाब में इस्टेब्लिश्ड है। इस यूनिवर्सिटी को नैक ने ए ग्रेड दिया हुआ है। इस यूनिवर्सिटी को largest state university of Punjab के रूप में जाना जाता है, जिसे 64 रैंक एनआईआरएफ की तरफ से दिया गया था 2020 में, और 18वां रैंक इसे EW Indian government university ranking की तरफ से भी मिला हुआ है। तो, तो गाइज़, ये काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है जहां से PhD किया जा सकता है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम इस यूनिवर्सिटी से संबंधित सभी महत्वपूर्ण चीज़ों को समझने का प्रयास करते हैं। हम देखेंगे इस वीडियो में कि यहाँ पर कौन-कौन से डिपार्टमेंट से एप्लीकेशन मांगा जा रहा है, एप्लीकेशन फ़ीस क्या है और फॉर्म को फिलअप करने के लिए इम्पोर्टेंट डेट्स क्या रखे गए हैं। तो इन सभी चीज़ों को समझने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें और जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरीके का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो गाइस, ये फॉर्म पहले ही रिलीज़ किया गया था, जहां पर 7 अगस्त 2023 का डेट रखा गया था विदाउट लेट पेमेंट। लेकिन अब यहां का जो फॉर्म है वो लेट पेमेंट के साथ आप 14 अगस्त तक फिलअप कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आप लोगों का इनका जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है उसके साथ प्लस पंद्रह सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस लेट पेमेंट के रूप में आप लोगों को देना पड़ेगा। करेक्शन का डेट भी यहाँ पर मेंशन किया हुआ है 16 अगस्त 2023 का डेट, और उसके बाद जो आप लोगों का एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का डेट दिया गया है वो यहाँ पर 21 अगस्त 2023 का डेट रखा गया है। इसका जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो 21 अगस्त 2023 को कराया जाएगा, जिस उसके बाद जिन लोगों का यहाँ पर सिलेक्शन होता है उनको इंटरव्यू या फिर उनकी जो काउंसलिंग है वो 11 सितंबर 2023 को कराया जाएगा। तो यहाँ पर जो एडमिशन का क्राइटेरिया यानी कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया जो यहाँ पर रखा गया है उसमें वही कैंडिडेट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं जो क्वालिफाई हैं UGC, CSIR, NET, JRF, NET, SLET, GATE, G GPAT examination. अगर आप लोगों ने क्वालिफाई किया हुआ है तो आप यहाँ से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं।
तो यहाँ पर जो आप लोग एप्लीकेशन करेंगे और एप्लीकेशन करने के बाद जो आप लोगों का fees देना रहेगा उसके लिए आप लोगों को इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर P U P admission dot A C dot in पर लॉगिन करना होगा। अपने फॉर्म को फिलअप करने के बाद जब आप पेमेंट के ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ पर जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट को 2000 एप्लीकेशन fees देने के बाद ही फॉर्म सबमिट होगा। S C S T candidate के लिए यहाँ पर चौदह सौ रुपये एप्लीकेशन fees रखा गया है। इसका जो एग्ज़ाम होगा उससे संबंधित जो Syllabus यहाँ पर रहने वाला है वो according to UGC NET CSIR GATE syllabus है, वही Syllabus यहाँ पर अप्लाई किया गया है। तो आप यूजीसी नेट, सीएसआईआर और गेट का जो Syllabus है उस Syllabus को डाउनलोड कर लें। इसका जो एग्ज़ाम लिया जाएगा उसमें किसी तरीके का नो निगेटिव मार्किंग रखा गया है, यानी कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो उसमें माइनस मार्किंग नहीं लिया जाएगा। क्वालिफिकेशन मार्क्स जो यहाँ पर रखा गया है वो 50% रखा गया है। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 5% का रिलैक्सेशन यहाँ पर एससी एसटी और फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट के लिए दिया गया है। उनका जो क्वालिफिकेशन मार्क्स है वो 45% होना ज़रूरी है। एग्ज़ामिनेशन का जो प्लेस है वो पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला के कैंपस में ही कराया जाएगा। तो आप लोगों के एडमिट कार्ड पर इसका जो एग्ज़ामिनेशन सेंटर है वो मेंशन रहेगा। तो बाहर कहीं पर भी इसका एडमिशन, इसका एग्ज़ाम नहीं कराया जाएगा। इसका एग्ज़ा-, इसके एग्ज़ाम को देने के लिए आप लोगों को पंजाबी यूनिवर्सिटी के कैंपस में जाना पड़ेगा। यानी <coughs> तो गाइस यहाँ पर टोटल ऑफ सीट मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन जो सब्जेक्ट जिसमें एंट्रेंस लिया जाएगा उसके बारे में ही सिर्फ यहाँ मेंशन किया गया है। तो बायोटेक्नोलॉजी में एप्लीकेशन आया हुआ है, बॉटनी, बिजनेस मैनेजमेंट में PhD के लिए एप्लीकेशन मांगा जा रहा है, civil engineering, chemistry, commerce, computer science and engineering, computer science, dance, defence and strategical studies, economics, education and community service, electronics and communication engineering, English, environmental science, fine art, forensic science, geography, Gurmat Sangeet, Hindi history, human genetics, journalism and mass communication, law, library and information science, linguistic and Punjabi, mathematics, mechanical engineering, music, Persian, pharmaceutical science, philosophy, physical education, physics, physiotherapy, political science, psychology, public administration, Punjabi, regional studies, Sanskrit, social work, sociology and social anthropology, sport science, Shri Guru Granth Sahib studies, statistics, theatre and television, tourism, hospitality and hotel management, Urdu, geology, Punjabi, literary studies, से यहाँ पर PhD के लिए एप्लीकेशन मांगा जा रहा है। तो अगर आपका जो सब्जेक्ट है वो रिलेटेड सब्जेक्ट से मैच कर रहा है तो आप यहाँ से PhD के लिए एप्लीकेशन कर सकते हैं। एप्लीकेशन करने का जो एजुकेशनल क्राइटेरिया है वो आप सभी को पता है, 55% मार्क्स के साथ मास्टर डिग्री पास आउट होना ज़रूरी है जनरल कैंडिडेट के लिए। एस सी, एस टी और ओबीसी के लिए 45% मार्क्स के साथ पास आउट होना ज़रूरी है। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।